Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो जो है हमारी नो योर MBA कॉलेज की सीरीज़ की, उसके अंदर हम बात करने वाले हैं Indian Institute of Management Amritsar की। होली सिटी के अंदर ये कॉलेज है। आज हम डिटेल में बात करेंगे इस कॉलेज के एडमिशन प्रोसेस की, Eligibility की, एग्जाम्स की, प्लेसमेंट्स की, कट ऑफ की, फीस स्ट्रक्चर क्या है, सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना, बिकॉज हम इंस्टाग्राम पे डेली बेसिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन और हमारे फेसबुक ग्रुप का नाम है स्टडी बज। फ्रेंड्स, अगर आप स्टडी बज के पेन ड्राइव कोर्स में एनरोल करना चाहते हो तो आपको इसकी कंप्लीट डिटेल्स हमारी वेबसाइट के ऊपर, जो कि है W W W dot study buzz dot co dot in, वहां जाके मिल जाएगी। वहीं आप अपना ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो। And friends, pen drive course के सबसे अच्छे फीचर्स ये हैं कि ये डायरेक्ट प्लग एंड प्ले है, आपको ई बुक्स की फैसिलिटी मिलती है, कोई इंटरनेट नहीं चाहिए, सारी टेस्ट सीरीज मिलती है, अनलिमिटेड टाइम आप देख सकते हो, twenty four by seven doubt forum है, बेसिक मॉडरेट एडवांस लेवल के अंदर क्वेश्चंस डिवाइडेड है और सारे के सारे एग्जाम्स को ये कवर करता है। इसी के साथ हर पेन ड्राइव के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जिसके अंदर आपको ई बुक्स की फैसिलिटी मिलती है, आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं जो कि basic moderate and advance level तक के होते हैं, आपको सेक्शनल मॉक्स मिलते हैं L R D I verbal and quants के, आपको वीकली जीके के करंट अफेयर्स टेस्ट मिलते हैं, आपको फुल एंड मॉक्स मिलते हैं कैट के, स्नैप के, जैट के, I F T के, एन मैट के, टिसनेट के और बाकी सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम्स के भी। इसके अलावा आपको एक स्टडी प्लानर का भी फीचर मिलता है जिसके अंदर आप एक ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। आप अपनी डेडलाइन सेट कर सकते हो, क्वेश्चंस को टैग कर सकते हो, अपने डेली एफर्ट्स को एडजस्ट कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो, अपने गोल्स को डेली बेसिस पे अचीव कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसके रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारी हेल्पलाइन नंबर double nine five eight nine three double seven zero five पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं IIM Amritsar के बारे में, तो अगर हम कैटेगराइज करते हैं IIMs को तीन तरीके की कैटेगरी के अंदर, ओल्ड IIMs, न्यू IIMs और बेबी IIMs, तो जो IIM Amritsar है वो बेबी IIMs की कैटेगरी के अंदर आता है। ये फिफ्टींथ IIM था जिसको सेटअप किया गया था इंडिया के अंदर और इसके अंदर with the help of support जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने दिया था एंड एजुकेशन मिनिस्ट्री ने इसके अंदर मिलके इसको सेटअप किया था। लोकेटेड है ये अमृतसर के अंदर, जो कि है land of golden temple and Wagah border. ये इंस्टीट्यूट को बेनिफिट मिलता है from the enriching experiences offered by this holy city. And Amritsar जो है IIM Amritsar अभी ये ऑफर करता है पीजीपी प्रोग्राम। ये प्रोग्राम डिजाइन किया गया ताकि बच्चों को वर्ल्ड क्लास मैनेजमेंट एजुकेशन मिल सके और वो रिक्वायरमेंट भी मीट करता है एंटरप्राइजेस की across sectors by providing highly insightful management professionals.
अगर मैं इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स हैं जिनको आप टारगेट कर सकते हो। एक है इनका MBA का प्रोग्राम, दूसरा है इनका MBA इन एचआर का प्रोग्राम। इसके अलावा इनका एक और प्रोग्राम है MBA in business analytics का। अगर आपको इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपको IIM Amritsar की वेबसाइट के ऊपर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर फ्रेंड्स मैं Eligibility के बारे में बात करूँ तो इसकी Eligibility वो ही है जो कैट एग्जाम की होती है, कोई एडिशनल Eligibility नहीं है। कैट एग्जाम की बेसिक Eligibility क्या है कि आपके पास बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए विद मिनिमम 50% मार्क्स या इक्विवेलेंट सीजीपीए होना चाहिए। जो रिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं, for example S C S T या पी डब्ल्यू डी स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए 45% है। बट हुआ क्या था, कैट 2021 में सिंस, uh, 2020 के अंदर बहुत सारे एग्जाम्स नहीं हो पाए थे, जो मिनिमम परसेंटेज की रिक्वायरमेंट थी वो 2021 में हटा दी गई थी। तो अमृतसर ने भी मिनिमम परसेंटेज की रिक्वायरमेंट बैचलर्स डिग्री की हटा दी थी 2021 की। लेकिन 2022 में ये अपनी नई कंडीशंस लेके आएगा, तो ये जब भी लेके आएगा उसके ऊपर हम न्यू वीडियो बना के आपके साथ शेयर करेंगे। जो बच्चे फाइनल ईयर के अंदर है अपनी ग्रेजुएशन के बैचलर्स डिग्री के, वो भी एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। इसके अलावा आपको कैट एग्जाम के थ्रू ही अप्लाई करना है, कोई और एग्जाम ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। अगर फ्रेंड्स हम एडमिशन प्रोसीजर के बारे में बात करें तो एडमिशन प्रोसीजर यही है कि बच्चों को सिलेक्ट किया जाता है on the basis of the CAT score जो IIM Amritsar के अंदर अप्लाई करते हैं। उसके बाद बच्चों को शॉर्टलिस्ट करके सेकेंड राउंड के लिए बुलाया जाता है, जो कि है पर्सनल इंटरव्यू का राउंड। एंड फाइनल सिलेक्शन होती है on the basis of final composite score, जो फाइनल शॉर्टलिस्टिंग होती है, और फाइनल कॉम्पोजिट स्कोर ये किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं वो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स अगर हमें पर्सनल इंटरव्यू की कॉल चाहिए तो ये मिनिमम कट ऑफ आपकी स्क्रीन के ऊपर मेंशन्ड है। मैं फिर आपको बता देता हूँ, ये मिनिमम कट ऑफ है, ये फाइनल कट ऑफ नहीं है। यानी कि आपको ओवरऑल कट ऑफ भी अचीव करनी है और ये मिनिमम कट ऑफ भी आपको अचीव करनी है। फॉर एग्जांपल अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपकी 80, 75, 75 मिनिमम सेक्शनल तो होनी चाहिए, ओवरऑल मिनिमम 85 भी होनी चाहिए। और जो इनकी फाइनल कट ऑफ है, मान लीजिए वो 90 और 95 के बीच में जहां भी होवर करती है, वो भी आपको अचीव करनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से है तो उसके लिए भी 80, 75, 75 होनी चाहिए। कोई एन सी ओ बी सी है तो 65, 60, 60 होनी चाहिए। एस सी के लिए 55, 50, 50 होनी चाहिए। आप ये कट ऑफ अचीव करोगे तभी, और ओवरऑल कट ऑफ जब अचीव करोगे तभी आपको IIM Amritsar से कॉल आएगी। अगर फ्रेंड्स मैं शॉर्टलिस्टिंग के पैरामीटर्स बताऊं कि बच्चों को किस बेसिस पे पर्सनल इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, तो वो पैरामीटर्स आपकी स्क्रीन के ऊपर है। सबसे पहले ये कैट को मैक्सिमम वेटेज 60% वेटेज देने वाले हैं। उसके बाद टेंथ के बोर्ड्स को ये 10% वेटेज देंगे, ट्वेल्थ के बोर्ड्स को ये 5% वेटेज देंगे। मैं आपको फिर बता दूं, टेंथ एंड ट्वेल्थ में सारे सब्जेक्ट्स को काउंट किया जाता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो आपका एडिशनल सब्जेक्ट था या नहीं था। अगर वो आपकी मार्कशीट में मेंशनड है तो उसको इंक्लूड करना पड़ेगा। उसके बाद बैचलर्स डिग्री के फाइव परसेंट मार्क्स ये जोड़ेंगे। उसके बाद जेंडर डाइवर्सिटी को ये टेन परसेंट मार्क्स देंगे। वर्क एक्स को ये टेन परसेंट मार्क्स देंगे। इस तरीके से ये बच्चों को शॉर्टलिस्ट करेंगे फॉर इंटरव्यू। अगर फ्रेंड्स मैं फाइनल एडमिशन लिस्ट के बारे में बात करूँ, चाहे इनका MBA का प्रोग्राम हो, चाहे MBA इन एचआर का प्रोग्राम हो, इन दोनों की फाइनल सिलेक्शन ये कुछ इस तरीके से करने वाले हैं कि इसमें मैक्सिमम वेटेज पर्सनल इंटरव्यू की है सेवेंटी परसेंट वेटेज, ये तो हाईएस्ट है, मतलब मैक्सिमम वेटेज जो ये दे रहे हैं अक्रॉस ऑल द कॉलेजेस, तो सेवेंटी परसेंट वेटेज पर्सनल इंटरव्यू को दी जाएगी, वर्क एक्स को टेन परसेंट वेटेज दी जाएगी, जेंडर डाइवर्सिटी को टेन परसेंट दी जाएगी, एकेडमिक डाइवर्सिटी को नॉन इंजीनियर्स को टेन परसेंट वेटेज दी जाएगी। तो ये फाइनल एग्रीगेट स्कोर ये किस तरीके से निकालेंगे, जो ये प्री पी आई स्कोर था जो मैंने आपको पहले बताया था उसको सिक्सटी परसेंट वेटेज देंगे, and post P I score जो ये वाला स्कोर होगा इसको ये फोर्टी परसेंट वेटेज देंगे, जिसके बेसिस पे ये फाइनल कॉम्पोजिट स्कोर निकालेंगे। अगर फ्रेंड्स हम सीट मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो इनके MBA प्रोग्राम के अंदर 240 Seats के अप्रॉक्स हैं और एचआर प्रोग्राम के अंदर इनकी 40 Seats हैं, जो काफ़ी डिसेंट नंबर ऑफ Seats हैं, जिसके अंदर से एक सीट आपको अपनी कन्वर्ट करनी है। अगर फ्रेंड्स हम फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो एज ऑफ नाउ जो टू इयर्स का जो फीस स्ट्रक्चर है वो 16 लाख रुपीज़ है, यानी कि रफली रफली 8 लाख रुपीज़ पर एनम की इनकी फीस है। अगर हम मिसलेनियस एक्सपेंसेस जोड़ लें तो three to four lakh rupees के टू इयर्स के मिसलेनियस एक्सपेंसेस होंगे, यानी कि टोटल एक्सपेंसेस जो हैं वो अप्रॉक्सीमेटली टू इयर्स के ट्वेंटी लाख रुपीज़ के अराउंड बैठेंगे। अगर फ्रेंड्स हम टू इयर्स लगाने वाले हैं, अपने sixteen to twenty lakh rupees spend करने वाले हैं, तो प्लेसमेंट्स कैसी रहने वाली हैं इस कॉलेज की वो भी हम देख लेते हैं। जो हाईएस्ट स्टाइपेंड इस कॉलेज ने ऑफर किया था समर प्लेसमेंट्स के अंदर वो three lakh fifty thousand rupees था। टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट बच्चों का वन लाख थर्टीन थाउजेंड था। एवरेज स्टाइपेंड सिक्सटी थाउजेंड था, मीडियन स्टाइपेंड फिफ्टी थाउजेंड था एंड टोटल हंड्रेड एंड one companies ने विजिट किया था। इसके बाद अगर फ्रेंड्स हम फाइनल प्लेसमेंट्स के बारे में बात करें तो प्लेसमेंट रिपोर्ट आपकी स्क्रीन के सामने है। जेंडर रेशियो 66 एंड 34% था, जो कि काफ़ी अच्छा है। उसके बाद वर्क एक्सपीरियंस में more than 50% of the batch freshers का बैच था। अगर वर्क एक्सपीरियंस अक्रॉस सेक्टर्स के बारे में बात करें तो आपकी स्क्रीन के सामने है। आईटी सर्विसेज में 45% थे, फाइनेंस के अंदर 9% थे, ऑपरेशंस में 10% थे, स्ट्रैटेजी में 8% थे और बाकी अदर्स के अंदर 11% बच्चे थे। अगर मैं एजुकेशनल बैकग्राउंड के बारे में बात करूं तो 24% बच्चे मैकेनिकल इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग से थे, 14% इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग से थे, 3% मैथमेटिक्स से थे, 20% बच्चे बीबीए बीकॉम फाइनेंस से थे, 6% इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से थे, 3% इकोनॉमिक्स से थे, 17% कंप्यूटर साइंस आईटी से थे, 4% इंजीनियरिंग से थे। यानी कि काफ़ी अच्छा इनका बैच जो था वो इंजीनियर से डोमिनेटेड था।
तो फ्रेंड्स अगर हम ओवरऑल प्लेसमेंट्स के बारे में बात करें तो highest C T C twenty five lakh rupees का था। Top 25 percent of the batch को 18.54 का सीटीसी मिला है। जो मीडियन रहा था वो 13.54 का था, जो एवरेज था वो 14.63 था। टोटल 110 प्लस कंपनीज ने विजिट किया है। टोटल स्टूडेंट्स जो थे वो 212 थे। टोटल नंबर ऑफ ऑफर्स जो मेक करे गए हैं वो 285 थे, जिसमें से जो पीपीओज थे वो 23 स्टूडेंट्स को प्री प्लेसमेंट ऑफर्स भी मिले हैं। अगर हम डोमेन वाइज के बारे में बात करें तो 25% बच्चे मार्केटिंग में गए हैं, 22% बच्चे एनालिटिक्स में गए हैं, 18% स्ट्रैटेजी में गए हैं, 13% फाइनेंस में गए हैं, 9% ऑपरेशंस में गए हैं, 8% प्रोडक्ट मैनेजमेंट के अंदर गए हैं, बाकी एच आर एंड सेल्स के अंदर 3 और 2% बच्चे गए हैं। अगर फ्रेंड्स हम टॉप रिक्रूटर्स के बारे में बात करें तो बहुत एक्सटेंसिव लिस्ट आपकी स्क्रीन के सामने है, जो कि Accenture, Adani, Amazon, bank, BMW जैसी companies, Cognizant, Deloitte, Gartner, HSBC, HDFC, ICICI, Kent, Foton, Ola Electric, Novartis, VIP, Virtusa, Mi, Trident, Polycab, Schneider जैसी कंपनीज ने यहाँ पे विजिट करके बच्चों को रिक्रूट किया था। तो फ्रेंड्स ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन IIM Amritsar के बारे में, जिसमें हमें मैंने आपसे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन और आपको कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस भी IIM Amritsar का बताया है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। आपका कोई भी सजेशन है आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन कर सकते हो। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पर ज़रूर कनेक्ट हो जाना। अगर आपको पेन ड्राइव कोर्स में इनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है जहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएंगी। और अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.